धर्म प्रिमी सज्जनों अर्य बंदू मैंने आप लोगों से कल बताया भी था कि अगर इंटरनेट साथ दे रहा है तो मैं आप लोगों से जुड़ पाऊंगा और ये इंटरनेट साथ नहीं दे रहा है मेरा और बार बार मैं परियास करने से भीफल लहाँ और ये चल के नहीं दिया दस मिलिट कई बार परियास किया हूँ मैं तो आईए मैं कैमीरा के माधम से वीडियो के द्वारा आप लोगों तक संदेशा पहुचा रहा हूँ कि आज मैंने ये मन बनाया कि आप लोगों को बताऊं कि क्या कुरान इश्वर ये ग्यान है अर्थाथ कुरान इश्वर ये ग्यान है या नहीं इसका पड़ताल मैं आज आप लोगों के सामने पुर्चुत कर रहा हूँ कि जिससे आप आप लोगों को भी ये पता चल जाए कि सही अश्वर ये ग्यान होने की जो कसोटी है उस कसोटी पर ये कुरान खरा उतर रहा है या नहीं और मैं परथम से ही ये बताता आया हूँ और विशेश कर इसलाम जगत की आलिमों से मैंने दो टुकबे ये बात कही ये कुरान को कोई कलाम ल्ला सिध कर के दिखाए प्रण को कलामुल्ला है, उतना ही कठिन है, जितना कि अंधिकार में प्रकाश को दिखाना अन्दिकार में प्रकाश का दिखना संबम नहीं होगा ठीक उसी तरीके से पुरान को या बाइविल को इश्वरिय ग्यान कहना संबम नहीं है और ये इश्वरिय ग्यान के कसोटी पे घरा उतरने वाले भी नहीं है मैं जादा तो नहीं मैं कुछ थोड़ा बहुत परमान आप लों के सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ और इश्वरिय ग्यान नहीं है इसे सिद्ध करने के लिए अर्थात इसको परमानित करने के लिए मुझे और किसी किताब की आवश्चक्ता और जरूरत नहीं है और ना जरूरत पड़ेगी कुरान ही परियाप्त है क्योंकि एक बात के स्पेश्टी करने मैं आप लों को और दे दूँ कि हदीश को जुटलाया जाना संबब है कोई भी कह सकता है कि ये जईफ हदीश है ये गरीब हदीश है पूर हदीश है आथेंटिक नहीं है आदी आदी फिर भी बुखारी शरीफ मुस्लिम तिर्मीजी अबुदाओद मिशकात इबन माजा ये छे हदीश को जो सह सीचता कहा गया है छे हदीशों को आथेंटिक मानते हैं इसके बावजूद भी ये कहना है कि एक गुंजाइश है कि हदीश को नहीं मानते क्युँकि वो जो ऑथेंटिक मान नहीं हैं उन हदीशों में भी आप फरक पाएंगे एक दूसरे से मतवैद है औल्बा धीन में यानि इसलाम जगत के आलीमों में एक दूसरे से मतवैद है लेकिन कुरान पर किसी का मतवेद होना संबब नहीं है क्योंकि कुरान को डिनाई करना संबब नहीं है आसिकार करना संबब नहीं है और कुरान पर किसी का दिमत होना संबब नहीं है कि यह आयते नहीं है इसलिए मैंने यह उची समझा और अब तक आप लोगों ने भी देखा होगा मैंने अब तक जो कारी किया है जो काम मैं करके दिया हूँ वो सारा प्रमान मैं कुरान से ही दिया हूँ मैं अन गरंथों का हवाला कम देता हूँ कुरान का हवाला जादा देता हूँ इसलिए जब हम कुरान को आधो पांध पढ़ेंगे तो कुरान से ही हमें यह पता चलेगा कि कुरान कलाम उल्लाह नहीं है कलाम उल्लाह शब्द का आर्थ होता है कि अल्लाह की कही हुई अल्लाह ने कहा अल्लाह ने बोला अल्लाह ने बताया आधी आधी तो जब अल्लाह ने बोला ये शब्द आएगा ना तो उसी शब्द में ही ये मात खा जाएंगे क्यों कि बोलने के लिए एक मानव को छोड़ करके कोई बोलने की सवभा किसी को प्राप्त नहीं कराया परमत्मालें अगर जीव जन्तु को आप सिखाते हैं बोलते हैं लेकिन उनके बोली में और इ कुरान का अल्ला मानव जैसा है अभी बोलेंगे मानव नहीं है तो बोलना संबब क्यों कैसा होगा और मैं आज ये सिर्ध कर दूंगा कि कुरान का अल्ला महदूद एक शक्स है एक ब्यक्ति विश्ष का नाम अल्ला है जो शरीर धारी है जो बोलता है जो कलाम करता है इसलि मैं नमुना के तोर पर थोड़ा थोड़ा उधारन आप लोग के सामने प्रसुत करना हूँ कि यहां पर अल्ला ने क्या फर्माया है यह है सूरा निशा आयात नमर है 155-156 यहां पर अल्ला ने जिकर फर्माया है फबमा नक्जिम मी साकहुं वकुफरिम बायात ल्लाह वा कतलिहम अल्बिया बगयर हकुं वकुलिहम कुलूबन गुल्फ बल्तबा ल्ल्लाह अल्या बकुफरिम फला युमनून बिल्ला कलीला फला युमनून इल्ला कलीला वयक्फरु हिम वकुलिहम अल्या मर्यम बहतान अजीमा लेके बहतान अजीमा शब्ला है के मर्यम पर बहतान मत लगाओ यह अल्ला फर्मा रहे हैं साओ मर्यम पर बहतान मत लगाओ काहे को के मर्यम कुमारी अवस्ता में संतान जनम दियाओ इसलिए लोकाचार में दुनियादारी में यह संबम नहीं है अब यहाँ एक बात मैं और बता रहा हूँ यहाँ अल्ला हवाला क्या दे रहे हैं क्या रहे मैं मर्यम इसा को कैसा बनाया बिना बाप का यह पुछते हो मेरे से मैं अल्ला हूँ देखो मेरे कुदाई आई क्या इभी कुरान की आया था सुरह रिम्दान में क्या बोला कि तुम हमें पूछते हो कि हमने इसा को बिना बाप का कैसा बनाया जब मैं आदम को बिना मा और बिना बाप का बना सकता हूँ तो क्या इसा को बिना बाप का बनाना मेरे लिए कोई कटिन काम है अब यहां आईए हम पड़ताल करते हैं कि तर्क कसोटी पर यह अल्ला है या क्या है इसके बारे में भी पता लग जाएगा अल्ला के पास आकल नाम की कोई चीज नहीं है क्यों? कि अगर यह प्रमांग दे रहे है अल्ला कि मैं किबल कुन कहता है हो जाओ फ़यकुन पस हो जाता है पर मैं आदम को जब बिना मां और बिना बाप का बनाया तो एक इसा को बिना बाप का बनाना मेरे ले कोई कठीन काम है क्या? लेकिन अल्ला को यह पता नहीं लग पाया कि आदम की अगर प्रतम स्रिष्टी में आदम आए तो प्रतम का जो स्रिष्टी है वो अमैथुनी है अनसेक्चुल है वेद के आधार पर यह भी आपको पता लएगा लेकिन इसा के काल में अमैथुनी कहा है? इसा के काल में मैथुनी स्रिष्टी है और मैतुनी स्रिष्टी में अगर इसा है तो बीना मा पर बीना मा के सिर्ष्टी बनना संबब नहीं है चाहे अल्ला हो या अल्ला का कोई और शक्ति बढ़ कर क्यों नहीं बना पाईगा ये स्रिष्टिनियम विरुद है प्रकितिनियम विरुद है विग्यान विरुद है और मानवता विरुद भी है यानी और आन मानवता से भी परे है मैं 2004 के एक अगस्त में मौणा फारुख खान से पूछा था ये कुरान में मानवता है क्या फाग गए फारुक खान जबाम नहीं दे पाए दिल्ली के खारी बाव ले आ रहे हैं समाज में लेकिन मैं यहां क्या कह रहा हूँ यहां आल्ला ने क्या बोला देखे यह सजा बास सबब उनकी एहद शिक्नी और और एहकाम इलाही के साथ कुफर करने के और अल्ला के नबियों का नहा गत्र कर डालने के और यू कहिए के हमारे दिलों पर गिलाफ है परदा है खुल चड़ा हुआ है अज़े दिलों पर गिलाफ चड़ाने का काम अल्ला का है किसी के दिलों पर गिलाफ चड़ाने का काम अल्ला का है अगर अल्ला ने गिलाफ चड़ा दिया तो फिर वो सही और सच्चे रास्ते पर कैसे जाएंगे तो भटकाने वाला कौन है या अल्ला खुद भटका रहे इसलिए मैं निविदन कर रहा हूं कि कुरान को कलाम उल्ला कहना वो बाते हैं या बाइबल को इश्वर ये ग्यान कहना वो बाते हैं जिप्रकास में अंदकार को या अंदकार में प्रकास को ढूनना देखिया अब फिर क्या बोला हाला कि दर असल इनके कुफर की वज़ा से इन पर अल्ला ताला ने महर लगा दी देखिए अल्ला ताला उन पर उटके कुफर के करन अल्ला ताला ने महर लगा दिया अब किसी के दिल पे अगर अल्ला ताला महर लगा रहे हैं तो वो फिर सही और सचे रास्ते पर क्यों और कैसे आ सकते हैं तो यहाँ पर अल्ला ने भी बोला है कि मैं चाहूं तो सही रास्ते पे आ जाएंगे और मैं चाहूं को तो भटका दूँगा और ये मोहर लगा दिया भटका दिया है अल्ला तो ये अल्ला का कामी अच्छा आदमी का भी काम नहीं है भला एक इंसान अच्छा इंसान का भी काम नहीं है कि किसी को गलत रास्ता बता दे अगर कोई रास्ता पूछता है उसको मालूम होगा तो बता देगा वह या इस तरीके से जाओ चले जाओगे अगर पता नहीं है तो हाथ जोड़ करके कहेंगे साहब आप किसी दूसरे से पूछ लीजे किसी और से पूछ ली हैं और उनके कुफर की बास और मरियम मरियम बहुत बड़ा बोहतान मांगने के बास ये मर्याम के उपर जो बोहतान इन्होंने लगाया बोहतान क्या लगाता है जो बाद दिखाई दे रहा है कि एक कुवारी के आवस्ता ये कुवारी आवस्ता में कोई संतान जन्म दे रहा है कि वो बोहतान लगाना होगा आरोप लगाना होगा वो तो देख रहा है लोग देख करके बोल रहा है अब यहाँ पर तफसीर इबन कसीर में पेज नमबर 702 में पारा नमबर 6 में क्याली काली के आयत नमबर 155-156 में कि एहले किताब के इन गुनाहों का बयान हो रहा है अब अहले किताब गुनागार हो गए अहले किताब भी वो भी अल्ला के ही बनाई हुए है यानि जो तवरेद के मानने वाले लोग है उनको अहले किताब का गया है और वो तवरेद भी अल्ला का दिया हुआ है और अल्ला ने अपने रसूल को दिया मुसा को दिया पैगंबर को दिया और उनके मानने वाले लोग है इसलिए ये मानो समाज में किताब को ले करके भी जगड़ा अल्ला का ही लगाया हुआ है तो मैंने यहां इविदन किया कि यहां ये लिख रहे हैं कि उनके गुनाहों का बयान हो रहा है जिनकी वज़ा से कि अल्ला की रहमतों से दूर डाल दिये गए और मलाउन वो जलावतन कर दिये गए और शैतान को और मलाउन मलाउन मने काफिर है इन काफिरों को जलावतन घर निकाला कर दिया गया यह सब अल्ला का काम है तो अल्ला क्या दुनिया में मानुब बन कर क्या कर कि मानुब के साथ ये खेल खेल रहे है ये मैं बोल रहा हूं कि एक बैक्ति मिशेश का नाम ही अल्ला है अल्ला कोई अधरिश गये वाली बात नहीं है लेकिन समय हो रहा है जब जल्दी जल्दी चलते है इसमें और देखे, और क्या बताया है? यहां और क्या बताया है? यहां और यह बताया है, और यूं कहिए कि बास हमने अल्लह के रसूल मसीह इबन मर्यम को कतल कर दिया, वो लोग कह रहे थे कि कतल कर दिया, हाला के ना तो उन्होंने कतल किया और ना उन्होंने सुली पर चड़ाया, बल्कि उनके लिए वही सूरत बना दी, उनके लिए वही सूरत, किसी एक और आदमी को इसा का सूरत बना दिया, यह कौन से तुक की बात है, यह खड़ा-खड़ा किसी आदमी का बिना प्लस्टिक सरजरी की उसका शकल सूरत बदल जाए, यह अल्ला का काम है, यानी ला को ये सलीका भी नहीं है कि कैसा क्या होता है सिटी की रचना कैसे की जाती है आगमी खड़ा खड़ा उसका शकल बदल दिया ला ने यकिनन जानों के ईशा के बारे में इफिलाफ करने वाले इनके हाल में शक हैं, शक में है उन्हें इसका कोई यकीन नहीं भजुज तख्मीनी बातों पर अमल करने के इतना यकीन है और अल्ला यहां फिर क्या कह रहे हैं फिर ये बनी इसराइल की वो जो कौम की लोगों ने किया था उसरा मसीब को पताया था कि हम ने सुली पर चढ़ा या इन को कतल कर दिया उस इंदर में अल्ला ही लिए फिर प्खले ये चेहना गुञा हैं वो गुञा गिना रहे हैं लेकिन यहां अल्ला ने और फिर क्या कहा दिएगा एक आज और पते की बात मैं बता रहा हूं कि पुरान कलाम अल्ला होना संबब इसलिए भी नहीं है कि अल्ला की बात जूटी है कैसा मैं इसमें से दे रहा हूं देखे क्या बोला यहां कि उन्होंने इसे गतल नहीं किया बल्के अल्ला ने उन्हें अपनी तरफ उठा लिया है क्या बोला कि बर्रफा ऑल्लाह इल्यही वकान अल्लाह अजीज़न हकिम वहां अल्ला ने अपने तरफ अपने ऊपर उठा लिया अचा खड़ा खड़ा एक आजमी को ऊपर उठा ले ना ये किम और कैसा संपव होगा कि बल इतना है नहीं और यहां तक बताया है इसमें कि जो कमरे में थे ना उस छत को तोड़ करके ऊपर उठा लिया अब बताये ये बेतुकी बाते हैं कि नहीं है अंसाइंटिफिक बाते हैं कि नहीं है अवैगनिक बाते हैं कि नहीं है आमान वियता की बाते हैं कि नहीं है ये आमान वियत तरीका हैं कि नहीं है ये सब काम किस तरीके से होना समझा वो करने वाला अल्ला है तो अल्ला क्या है फिर आगी क्या बताय दिखेगा, कि अपनी तरव उठा लिया, अल्लाह ताला बड़ा सबर्दस्त और पूरी हिकमत वाला है, अल्लाह का हिकमत देखे, अल्लाह के हिकमत यह है बुद्धी, अकल, मैं तो बोला हूँ, अल्लाह के पास अकल नाम की कोई चीज नहीं है, जो हदरत इसा को मौत से पहले उन पर इमाल लाने, इमाल ना रा चुके, और कयामत के दिन आपने उन पर गवा होंगे, कयामत के दिन अल्लाह उन पर गवा होंगे, और देखे, आगे क्या बताया है, यानि अल्लाह की कई भी बातें बिलकुल आमान भी है, बिल्कुल विग्यान विरुद है वाइगनिक है यहाँ आगे क्या बताया देखिएगा बिल्कुल विएगनिक है वातदना लिलकाफरीन मिन्हुम आजाब अजीमा लकिन रर्रासिखून फिल्विल्म मिन्हुमुम्नुन युमिनुन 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 बिमा उन्जल इलैक वमा उन्जल मिन कबलिक। वल्मुमिन वल्मुमिनुन बिल्लाहि वल्युमिन अज्र अजीमा यहां अल्लाने क्या पता है कि जो नफीज चीजें हैं उनके लिए हलाल की गई थी और यहां हराम और हलाल की बाते आ रही है कि जो चीज उनके लिए हराम किया गया था उनको उल्लाह हलाल माना और जो हराम किया था उनको हलाल माना और जो हराम था उनको हलाल माना यहां भी परिद किया है और अल्लाह ने यहां साफ शब्दों में लिखा है कि नाखुन वाला जानवर इनके लिए हराम है अब ना कुन वाला जान वर सभी अल्ला को आप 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 यहा क्या कमाल किया है क्या कमाल किया है मुसा से कलाम कर रहे हैं अरे कलाम करने वारा अल्ला इंसान होगा अल्ला नहीं हो सकता सिश्टी के रचैता नहीं हो सकता क्या वाल्रसूल मुबश्चिरीन वमुश्चिरीन लाला यकून लिन्नास अला लाह हुबतं हुबतं बाद रसूल वकान अल्लाह अजीजन हकीमा क्या बला देखिए यकीनल हमने तेरी तरफ इसी तरह वही की है कि जैसे कि नूः जैसे कि नूः और अनके बाद आने वाले नपीों की तरफ और हमने वहीव की बराबर अबराहिम और इसमाईल और याफूब और उनके आवलादों पर और आयूब और विंयूनुस और हारून पर और इसमाईल की तरफ और हमने दाओद को जबूर अटा फर्माईी अलएकि दाओद को जबूर अटा किसने फर्माईी अल्न ने और फिर अल्ल्ह विरोध कर रहे हैं कि उसको ना मानू क्या कालाँ था अब गुरान को मानने की बात आला कह रहे हैं और जबूर को बेजने वा municipality अला है दाउद को दिया था और ये मुहमम्मद को दिया है इसकी बात को मानो क्यों तो यहां पर आया है कि लोगों ने ये बताते हैं लोगों ने उसमें मिल वट कर दी तो लोगों की मिलावट होना इसमें संभव है अल्ला को इल्म साकी नहीं पहले से तो अल्ला ग्यानी है या ग्यानी है कि बहुत इतना है और क्या फर्मा लिखेगा और तुझसे पहले पहले के बहुत बहुत से रसूल को वह यतिकाद हमने तुझ से बयान किये और बहुत से रसूल के नहीं नहीं भी किये यानि तुझ से बहुत से रसूल की बयान किये और बहुत से रसूल के बयान नहीं भी किये है और मुसा से अल्ला ने साफ तौर पर कलाम किया ओ दुन्या वालो जरा दियान से सुनना मेरी बातों को मुसा से अल्ला ने साफ तौर पर कलाम किया, कलाम माने बात करना और ये कोहतूर पर बात की ये आतातूर पहाड जो बोल रहा है ना ये वो पकवास कर रहा है, उसको आता पता कुछ भी नहीं है, वो आतातूर पहाड बोल ला है, मुरक आदमिया हो, यहाँ पर कोहतूर आया है, कुरान में कोहतूर बताया है, तो कोहतूर पर क्या किया है, अल्ला ने साफ तोर पर कलाम किया, अब अल्ला साफ तोर पर मुसा से कलाम कर रहे हैं, जैसा कलाम माने शब्द, कलाम माने बोलना, कलाम माने कहना कलाम माने बताना जब ये सारा काम अल्ला का है तो अद्रिश क्यों और कैसे हैं कि बहले इतना है एक चीज़ मैं और दूँगा जो अकाट प्रमान है कुरान की बातों कोई कुरान से काटा जाएगा कैसा देखिएगा और हमने उन्हें रसूल बना कर उसे रसूल बनाया जो खुश खबरी बयान सुनाने वाले और आगा करने वाले ताके लोगों के कोई हुज़त और इल्जाम रसूल के भेजे के बाद भेजने के बाद अल्ला पर ना जाए और अल्ला बड़ा खालिब और बड़ा हिकमत वाला है के रसूल के तौला अल्ला पर कोई दोस न जाए और ये सारा दोस अल्ला पर ही लग रहा है मैं नहीं कह रहा हूँ कुरान कह रहा है और सारा दोस अल्ला पर किसले लग रहा है के जब अल्ला कलाम कर रहे है बोल रहे है तो बोलने वाला इंसान को छोड़ करके और कौन बोल सकता है आगे क्या बताया है वाला लियहदीहम तरीका इला तरीका जनता जहन्नम खालदीन फिहा बदा वकान जलिक अलालाहि यसीरा या ऐयुहन्नास कद जाएकम रसूल बिलहक वमिर्रबिकुम वामिनु खेरल्लकुम वाइन तक्फुरू वाइन लिल्लाहिक मा फिस्समावात वालार्द वाकान अल्लाहु अलीमन हकीमा ये 170 तक मैं अब तक आप लोगों को सुनाया या कि जो कुछ तेरी तरफ उतारे गए इसकी बात अल्लाह खुद गवाही है खुद गवाही देता है और इससे अपने और उतारे हैं और फरिष्टे भी गवाही देते हैं कि काफी है और अल्लाह गवाह है जिन लोगों ने कुफर किया है और अल्ला के राह से और लोगों को गुमरा किया है वो यकिनां गुमराही में दूर निकल गए जिन लोगों ने कुफर किया है जल्म और उन्हें अल्ला ताला हर्गिज ना बक्षेगा और उन्हें कोई राह दिखाएगा उन्हें कोई राह न के लिए है इस तरीके से अब केबल इतना नहीं जब हदरत इसा मसी को अल्ला ने उठा लिया आस्मान पर उठा लिया अपने पास उठा लिया और अपने पास उठा लेने के बाद अल्ला ने फिर कहा के कयामत से पहले वो इसा आएंगे वो इसा को भेजा जाएगा जब इसा को भेजा जाएगा मेरा सवाल उलमाए दीन से है इसलाम जिगत के बिद्वानों से है जब इसा को भेजा जाएगा क्या वो रसूल बन करके आएगे या बंदा बन करके आएगे अगर बंदा बन करके आएगे तो उनकी मर्यादा पे तोहीनी हुई क्योंकि वो रसूल थे पेखंबर थे अगर वो पेखंबर नहीं बन करके आए इनसान बन करके आए तो उनकी इज्जत पे धबा लग गया और अगर वो रसूल बन करके आए तो फिर आल्लह का ये कहना जूट हुआ कि नभीों का खात्मा होगया है, मैं मुहम्मद को आखरी पेगंबर भेजा, आखरी नभी भेजा, जब आखरी नभीम्मद है, फिर इसा का आने का नभी ना होने का क्या प्रमाने? क्वांसी बास सच है मैं जो हबाला दे रहा हूं वो सच है या लौना ने जो कौरान में फर्माया वो सच है लौना ने तो कहते वखातमा नबीन वगान लग्लुन शेही न शेही ना कि ये नब्यों का खातमा हो गया यह ही पर कहां पर मुहम्मد तक मुहम्मद से बाद में कोई नभी आने वाला नहीं है कोई पेगंबर आने वाला नहीं है और अल्ला खुद फर्मा रहे हैं कि मैं इसा को भेजूंगा क्यामत से पहले उस समय दज्जाल भी आएगा आदी आदी यह सब होगा इमां मेहिदी भी आएँगे आदी अदी लेकिन मेरा सवाल ये है अलमाई-दीन से प्राँ और बाइबल के मानने वालें से प्राइबल के एक तबका मानते हैं एक तबका नहीं मानते अब पादरी कहरी कह रहा है जो यह मानते हैं यह गलत है यह ज careless है ना नानी याद आ जाएगे इनकी सामने आने पर मैं दावा के साथ सिना ठोक करके कह रहा हूँ और सारा परमान मैं कुरान से ही दूँगा कुरान से ही इने नंगा करके छोड़ूँगा को कुरान इश्वर ये गयान नहीं है और ना होना संभव है इसलिए मैं निवेदन कर रहा हूँ जहां पर अल्लाह यहां फर्मा रहे हैं कि इसा को उन्होंने आस्मान पर उठा लिया देखी कह रहें या अहल किताब ला तगलू फी दीनिकुम वला तकूलूना अल्लाह इल्लालहा इल्लाहा इन्नहाल मसीह इसलिए बन मर्यम रसूललाह वकलिमातह अल्काहा इला मर्यमा वरुह मिन्हु वामिन बिल्लाह वरसूलिह वला तकूलू सलासतु इंतभू खेर लगु उन्नमा ल्ल्लाह इल्यह वाहिदा सुभानहु आं यकून ल़ह वलदु आहली किताव अपने दीन के बारे में हद से ना गुजर जाओ यानि अल्ला चेतावनी दे रहे हैं ढरा रहे हैं, धमकी दे रहे हैं अहली अपने दीन से हद से न गुजर जाओ यह अल्ला डरा रहे और वो अहल किताब भी अल्ला के ही दी हुए थे अल्ला की बनाई हुए थे किताब अल्ला की भेजी हुए किताब अल्ला की रसूल भी अल्ला नहीं भेजा हुआ था और उनको अल्ला धमकी दे रहे तो इस तरीके से मैंने निविदन किया इसार रसी बिन मर्यम सिर्फ अल्ला के रसूल और उनके हुकम के जिसे मर्यम की तरफ डाल दिया था जिसे मर्यम की तरफ डाल दिया था अल्ला मर्यम के साथ अल्ला का क्या संबन है बाइबल ने तो साफ कहा है कि वो इश्वर पुत्र है तो मरियम के साथ इश्वर का सम्मन रहा होगा तब히 तो पुतR बना किसी कि सम्मन का पुत्र कैसे बनेगे और पादरी कहरी कहरे हring क्या कहरा हुआ कि वो कह responder माला और पोग कहा माला कहीं वो बोला पेट में माला कहीं और जगा बोला तो मैंने कहा जब और जगा जब बोला ना तो मैंने बोला ये तो वाइबल में नहीं है यहां तो फुरू जहा शब्द कुरान में आया है वल्लापी आसनात फर्जहा फनफकना फीहा विरूखिना वजड़ना हा वमना आयतल्ला आलम यह कहा, है कि उसके गुप्तिंदरी में वहा फुरू जहाँ शब्दाया वा पर, अल्हा ने उसके अंदल में फूक बारी, फूक मानने से कोई रूम पैदा हो जाता है, तो मैने कیरी को बोला, पाधरी कहरी को, पेट में बानी, मैंने कपड़ा उठा करके मारा या कपड़ा क अब लोगा और बहुत यह कर चुछ पूख मानने वाला शर्रिधारी होगा या नहीं है अब देखेे कर लेकिए और सूदेरी बहुत्त forte नहीं और लैघ और से hm ti n, अजिए यहा बहुत आजाओ यह तुम्हारे लिए बहुतर यही है ऑलाकी अबाleक मे मतहित की लाय वो उस से पाक है उसका कोई अवलाद नहीं है इसके लिए है जो कुछ आस्मानों में और जो कुछ जमीन में है और अल्लह बस है काम भबाने वाला, अल्लह काम बनाने वाला है अल्लह काम बनाते है अरिक अब ला कि लिए अतनकि फ़ल्मसीह ऐन यकून अबद लिल्ह मकाओ वड ल्मलाइकतु वड्रोटून वमन यस्तनकिफ अन अबाद ही रिष़ जिस्तकब रसा एखशुर हम यले ही जमीहार इलेही जमीहार वाम्म लदे आमनुआ वामली विए वामिल वाम्म वाद फड वफिहिम उजूरहुम वयजीदुहुम मिन फद्लिही वाम्मल्दीन अस्तगबरु वस्तगबरु वयवज्जिबुहुम अजाबन अलिमा वला यजीदुना लहुम मिन दूनि ल्लाहे वलियों वला नसीरा ये शब्द आया है कुरान में क्या बोला मसी को अल्लह का बंदा होने में कोई तंग नहीं है वो यारत तकबर और इंकार हर्गिज हर्गिज हुई नहीं जिसका और ना मुकरर फरिष्टों को इससे बंदा की जो भी दिल चुराए और तकबर और इंकार करने वाले अल्लह से इन सब को इकठा की जाएगी और इन सब को जमाँ किया जाएगा पर जो लोग इमाला है और ताइशा एव आ आमाल किये हैं उन लोको को पूरा पूरा सबा इनायत शर्माया जाएगा यानि जो लोग ए Mmm again आफर टे बंदा tune और ज्यादती ज्यादती देगा और जिन लोगों ने दूआ मांगे और सरकशी इनकी इनकार किया उन्हें अलमनाक अजाव करेगा और वो अपने सिवाय रसुल की या अल्ला की सिवा किसी और की को दोस्त नहीं बनने वाला है इस तरीके से मैंने के वाल आज आप लोगों को यह प्रमानित किया आप लोगों के सामने यह सिद्ध करने का प्रयास किया आप लोगों को यह बताया कि अल्ला जो है वो दुनिया का बनाने वाला नहीं है अल्ला जो है वो निराकार नहीं है अल्ला जो है वो विचारवान नहीं है अल्ला जो है भले ही वो हिक्मत वाला कहे पर उनकी पास बुद्धी नाम की कोई चीज नहीं है और ये भी मैं प्रमानित कर दिया आज आप लोगों के सामने कुरान से ही के कुरान में ही अल्ला ने बोला कि नबियों का खात्मा मुहम्मद के लिए हुआ है मुहम्मद पर हुआ है इसके बाद कोई नबी नहीं आएंगे कोई नबी नहीं आएंगे कोई पैगंबर नहीं आएंगे कोई रसूल नहीं आएंगे लेकिन इसा को जो अल्ला ने उठा लिया और जो दोशी है उसको तो अल्ला शरन दे लिये और एक निर्दोष का शकल सुरत इसा जैसा बना करके उसको सूली पर चड़ा दिया, यह अल्रा नियाकारी है, इसलिए मैंने बितन करना हूँ, और अल्ला कयामत से पहले इसा को फिर भेजेंगे, तो इसा को रसूल बना करके भेजा जाएगा, रसूल बना कर भेजा जाएग अगर नभी बना करके भेजा गया, अगर बना करके भेजा तो वो रसूल थे, उनकी तोहीनी होगी, यानि प्रोग्रेस होना चाहिए था, उननती होनी चाहिए थी, अब नती हो रही है, पहली बात, दूसरी बात यह है, कि अगर रसूल बन करके आएगे, तो फिर रसूल मुहम्मद ही बनेंगे, उसके बाद कोई रसूल आएंगे नहीं, ये कैसा सब्बब होगा, ये क्यों सच होगा, फिर जब इस रसूल बन करके आएगे, तो कौन सी बात अल्ला की सही है, अल्ला की एक भी बात सही नहीं है, कुरान वाले आए सामने, मैं दावा के साथ मैं ये बोल रखा हूँ, कि कुरान वाले जो इसलाम के मानने वाले हैं, उन पर चर्चा मेरी कुरान पर होगी, वो वेद को नहीं जानते हैं, वेद पर अनलगर प्रड़ाप किया है उन्होंने, चाहे वो Mbbs मुन्ना भाई हो या एक सुबज़र कोई और हो, और जर ज इस कह रहा है, वो शलोक शलोक बोल रहा है, उसको ये अकल नहीं है कि वेद के मंतर होते हैं, शलोक नहीं होते हैं, शलोक में और मंतर में क्या भाई है, इस इतना ही अकल नहीं है, मैंने तो एक को बोला कि वेद का वा जो लिटर आया है, वो बता, और मेरे पास कई लोगों को तो शैतान कहा था वहां पर शैतान वहां था कहा ये तो मैं इसी मुर्खानंद को लिखाओं बेचारे ने जवाब दे कर फशाया इसलाम को इसको भी मैं लिखाओं मुश्पिक सुल्तान को वो डिंग हां करा है महंदरपाल को मुझ तोड़ जवाब अरे तु चौदा जनम में नहीं दे पाएगा एक जनम तो क्या तो जनम और मानता नहीं है तो चौदा खांदान मिल करके नहीं दे पाएगा इतना सुल्य जब मैं इसमें साफ दिखाया हूं साफ दर्शाया हूं कि जब अल्ला ने फरिष्टों को हुकम दिया सीधा करो तो इबलीस कहा था और हमारे बैक्ती नहीं पूछा कि इश्वर ये ग्यान वेज स्रिष्ट्री के आदिस लिखी गई अब उन बेचारे को इतना ही मालूम नहीं वो बढ़ोत कर रहने वाला है और बढ़ोत मेरा कार्य चेतर रहा है आज से नहीं बहुत पहले से मैं असी बैसी तिरासी तक बढ़ोत में रहा यानि बरवाला में ही रहा बरवाला बजार सब करने में मेरे बढ़ोत ही आना पड़ता था तो उसने बोला कि किसी एक से सुना हूँ मैं उसका नाम नहीं बता रहा हूँ तो उसने बोला कि उसने बोला है कि मैं जो बोला है उसके जिम्मदार हुआ है मेरे समत पूछो मैं जो बोलना है वो सुनो और मेरा जो बोला हुआ है उस पर सवाल करो स्रिष्ट्री के आधी से वेद लिखना की और कैसा संबब होगा अरे वेद लिखा गया है राजा इच्छाकू के काल में ये महिदिक संपत्ती में पंडित रगुनंदन शर्मा जी ने भी दर्शाया और रिशेदैनन ने भी लिखाया तो कागा दाविश्कार होने के बाद ही ये गडरियों का गीत है यानि हमारे यहां पर जो पशु चराते थे जंगल में वो भी वेद मंत्र गाते थे इसलिए सामबेद गाये विद्धा ये कुरान माले कहां पाएंगे कैसे जानेगे जो स्वर है ना सरगम वो केबल सामबेद में है ये जानेगे हो जो सारे गामा पाधानी धा पाप ये जो हमारे गायक लोग बोलते हैं ये केबल और केबल वेद में है किसी के पास नहीं है ना कोई ला सकता इसको जानते ही नहीं है इसलिए मैंने निवेदन किया कि वेद जो लिपी बद किया गया है वो लिपी बद किया गया है राजा चाकू के कार में जब कागस का अविश्कार हो गया तो उसके बाद ही ये वेद लिपी बद की गई तो मैं खैर मेरा इंटरनेट तो काम नहीं किया और मैं फेस्बुक में आप लोगों से जुर नहीं पाया नमालूम क्या कारण है क्या वज़ा है इसलिए मैं इसको इस वीडियो को मैं कैमेरा में लेकर के बनाया हूँ लगबग 40 मिनट होने जा रहा है और जो वीचार मैं आप लोग औरों तक पहुँचाए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए औरों तक पहुचाए जहां से इस सच्चाई जहां तक हो सके दूर दूर तक पहुचे आज परमात्मा की आसी मानु कमपा है अभी एक इसाई को और बैदिक धर्मी बना है जन्मजात इसाई है वो बहुत पहले से मेरे टच में था और मेरे कीवे सवालों को और पादरियों से हमारे देश में नहीं बीदेशी पादरियों से भी किया कि यह सवाल है यह कोई जवाब नहीं दे पाया वो खुद बोल रहा है वो वीडियो भी आने वाले आप लोग